जय हिंद प्यारे बच्चों। तो आज हम लोग न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन जो कि एक इलेवंथ का चैप्टर है उसका एक बहुत ही प्यारा कॉन्सेप्ट देखने वाले हैं जिसका नाम है Constrained Motion। तो भैया ये Constrained Motion होता क्या है आखिर, पहले समझते हैं कि आखिर Constrained Motion में हम लोग क्या क्या पढ़ने वाले हैं। तो अगर मैं Constrained Motion की बात करूं तो इसमें हम लोग आज मेजरली Constrained Motion क्या होता है ये समझेंगे और साथ ही टाइप्स ऑफ Constrained Motion देखेंगे जिसमें हम लोग तीन तरह के Constrained Motion देखने वाले हैं। कौन कौन से? एक हम लोग पढ़ेंगे स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट यानी कि रस्सी का Constrained Motion. दूसरा हम लोग पढ़ेंगे वेज कंस्ट्रेंट यानी कि दो ब्लॉक्स आपस में जब कांटेक्ट में रहते हैं तो किस तरह से Constrained Motion काम करता है। और तीसरा हम लोग पढ़ेंगे पुली कंस्ट्रेंट यानी कि वो जो गोल गोल पुली होती है जिसमें से रस्सी ऐसे मूव करती है, तो जब एक तरफ से रस्सी खींचते हैं तो दूसरी तरफ की रस्सी कैसे मूव करेगी, या फिर अगर पुली ही मूव कर गई तो किस तरह से हम लोग वेलोसिटीज निकालेंगे, ये हम लोग आज देखने वाले हैं। तो ये तीन चीजें हम लोग कवर करेंगे आज के लेक्चर में। तो सबसे पहली चीज जो देखने वाली है कि आखिर ये कंस्ट्रेंट होता क्या है, what is Constrained Motion। जब अंग्रेजी की डिक्शनरी में कंस्ट्रेंट का मतलब ढूंढा गया तो मालूम पड़ा कि कंस्ट्रेंट मतलब रिस्ट्रिक्टेड मोशन। अब जे का बात है, रिस्ट्रिक्टेड का मतलब होता है कि कुछ कंडीशन डिपेंडेंसी, कि मैं करूंगा तो वो करेगा, ऐसा कुछ अगर मोशन हुआ तो उसको हम लोग बोलते हैं Constrained Motion। कैसे? कि हमने बोला dependency of motion of one object on the other in a system is known as Constrained Motion। कैसे भैया? कि जरा देखो, ए और बी दो ब्लॉक्स है, ऐसे डब्बे रखे हुए, इन दोनों डब्बों के बीच में लगा दी हमने एक रस्सी यानी कि रोप, जिसको बोलते हैं प्यार से स्ट्रिंग। अब जरा सोचो कि जब मैंने इस बी को आगे खींचा तो क्या फील आती है? क्या ये ए आगे की तरफ मूव करेगा? हाँ हाँ, फील तो आती है। यानी कि जब बी आगे भाग रहा होगा तो ए भी भाग रहा होगा आगे। जब मैंने बी से पूछा कि भाई साहब आप आगे क्यों जा रहे हो, मालूम पड़ा ये जो ये जो फोर्स है ना, ये फोर्स इस बी को आगे लेके जा रहा है। लेकिन जब मैंने ए से पूछा कि भैया आप आगे क्यों जा रहे हो, तो ए ने बोला कि भाई साहब देखो ये फोर्स मुझ पे तो लग नहीं रहा है, क्योंकि वो फोर्स जो है वो ए पर डायरेक्टली नहीं लग रहा है, तो फिर कौन लग रहा है? भाई साहब मुझे तो ना ये रस्सी कुछ कुछ बोलती है पास आने का। कैसे? कि रस्सी यहां पर फोर्स लगा रही है टेंशन नाम का, रस्सी में जो फोर्स आता है उसे हम लोग बोलते हैं टेंशन। तो ये रस्सी का जो टेंशन है ये ए को खींच रहा है आगे। लेकिन जरा सोचो कि जैसे वो हम लोग रस्सी कशी नहीं खेलते कि वो उधर से कोई खींच रहा है इधर से कोई खींच रहा है, तो जब हमने ए से पूछा कि जब रस्सी आपको खींच रही तो फिर कौन, फिर क्या बी पर भी पीछे फोर्स लग रहा होगा? बोलता हाँ, बी पर फोर्स एफ तो लग रहा है आगे, लेकिन ये जो रस्सी है ये पीछे बंधी हुई है, तो बी पर लग रहा होगा नीचे की तरफ टेंशन टी। अरे बोलो, तो हमने देखा कि बी की तरफ से टेंशन जो रस्सी के माध्यम से ए पर पहुंच रही है, इस वजह से ए आगे बढ़ रहा है। यानी कि हमने बोला कि जब दो ऑब्जेक्ट्स के बीच में स्ट्रिंग कनेक्टेड रहेगी या रस्सी बंधी हुई रहेगी तो एक को खींचने पर दूसरा भी आएगा, कॉमन सेंस। लेकिन जब इन ए और बी को साथ साथ में ऐसे जमीन पर रखा और ऐसे ए को पीछे से दिया धक्का, तो क्या बी आगे जाएगा? हाँ जाएगा। लेकिन क्या आपने बी को धक्का दिया? नहीं, हमने तो ए को धक्का दिया। बी पर अपने आप इस कांटेक्ट की वजह से धक्का गया होगा, यानी कि इस फोर्स को हमने बोला नॉर्मल। हमने लगाया फोर्स ए पर, बी पर लगा एक कॉन्टेक्ट फोर्स, दोनों के टच होने की वजह से फोर्स जिसे हमने बोला नॉर्मल, और यही नॉर्मल फोर्स ए पर लग रहा होगा पीछे, और जिस वजह से बी जा रहा होगा आगे। अरे बोलो भाई, तो हमें मालूम पड़ा कि जब जब कोई रस्सी या फिर कॉन्टेक्ट हो, जब जब कोई रोप हो, स्ट्रिंग हो या फिर कॉन्टेक्ट हो, तो इन दोनों की वजह से बीच में एक ऐसा कुछ रिलेशन हो जाता है कि अगर एक को मूव किया जाएगा तो दूसरा भी मूव करेगा, और इसी को हमने बोला कंस्ट्रेंट मोशन। तो क्या हमें कंस्ट्रेंट मोशन समझ में आ रहा है? कंस्ट्रेंट मोशन यानी कि dependency of motion of one object on the other, एक का मोशन दूसरे पर डिपेंड करना। तो भैया हमने पढ़ा कि किस किस तरह के कंस्ट्रेंट होते हैं। सबसे पहला कंस्ट्रेंट हमारे पास आया स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट, यानी कि रस्सी की हेल्प से, स्ट्रिंग की हेल्प से एक मोशन का दूसरे मोशन पर डिपेंडेंसी। हमने बोला देखो भाई जी, ए एक पॉइंट है, बी एक पॉइंट है, और बीच में बांधी रस्सी, यानी कि हमने ऐसा कुछ बोला कि ए पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है ऐसा गोल गोल सा, बी पर एक ऑब्जेक्ट रखा हुआ है ऐसा, ए और बी पर एक ऑब्जेक्ट रखे हुए हैं। जब हमने बी को खींचा तो जरा सोचो क्या ए बी आगे आएगा? हाँ हाँ, फील तो आ रही है। लेकिन अगर रस्सी उतनी ही लेंथ की है, क्योंकि हम जो रस्सी मानते हैं ना तो वो स्ट्रेच हो सकती है और ना तो वो टूट सकती है, है ना। तो अगर रस्सी कांस्टेंट लेंथ की है तो बेटा सोचो अगर बी ज्यादा हो गया ए से, बी ज्यादा हो गया, तेजी से खींच दिया, तो रस्सी तो टूट जाएगी। यानी कि if velocity of B will be greater than velocity of A, string breaks. हाँ कि ना? लेकिन सर अगर ए ज्यादा हो गया तो, तो बेटा अगर ए ज्यादा हो गया और बी धीरे धीरे रह गया तो ए और पास आ जाएगा, यानी कि रस्सी स्लैक ऐसी गोल गोल सी बन जाएगी। तो यहां पर वी बी अगर वी ए से कम हो गया, बी की स्पीड कम है और ए अगर तेजी से आ रहा है, तो हम बोलेंगे कि स्ट्रिंग स्लैक्स, स्ट्रिंग का टेंशन जो है सीधी रस्सी नहीं रहेगी, स्लैक हो जाएगी। तो हम क्या चाहते हैं कि ना लेंथ बढ़े ना लेंथ कम हो, यानी कि हम चाहते हैं कि velocity of B will be equal to velocity of A. ये हमारा होगा स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट का बेसिक रिलेशन, जब दोनों मूव्स टुगेदर साथ साथ जा रहे होंगे सेम सेम स्पीड से। लेकिन मन में विचार आया कि सर ऐसी चीजें तो मैंने जीवन में भी देखी है। कब देखी है? आओ जरा देखो कि अगर यहां पर पांच मीटर पर सेकंड से खींचेंगे तो जरा बताओ कि ये जो हमारा ए पॉइंट है ये कितने से आगे जाएगा? तो बेटा कॉमन सेंस कि अगर बी पॉइंट पांच से आगे गया तो उसके जस्ट पीछे वाला पॉइंट भी पांच से जाएगा। हाँ जी, पास पास रहना है, साथ साथ रहना है। उसके जस्ट पीछे वाला भी आगे जा रहा होगा किससे? पांच से। जस्ट पीछे वाला भी जा रहा होगा किससे? पांच से। जस्ट पीछे वाला भी कितने से? पांच से। तो जरा बताओ ए भी कितने से आगे जा रहा होगा? हमने बोला वेलोसिटी ऑफ ए बी होगी पांच मीटर पर सेकेंड। बिल्कुल कॉमन सेंस, अभी तो देखा था।
लेकिन फिर मैंने देखा कि एक आंटी ना ऐसे कुएं से पानी ऊपर खींच रही है। तो अगर आंटी जी कुएं से पानी ऊपर खींच रही है तो आंटी जी ना 6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर की एक्सेलरेशन से ऐसे फोर्स लगा रही थी कुछ। ये जो उनका पॉइंट था रस्सी का, वो रस्सी खींच रही थी 6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर से एक्सेलरेशन लगा रही थी। मैंने सोचा कि ये जो नीचे से ऑब्जेक्ट आ रहा है ऊपर, ये जो नीचे से बाल्टी आ रही होगी ऊपर, इसकी एक्सेलरेशन कितनी होगी, आओ जरा देखें। तो मैंने पूछा कि भैया आप, आप अरे आप जो रस्सी के ऊपर बैठे हो यहाँ पे, आपकी एक्सेलरेशन कितनी? मालूम पड़ा 6। अच्छा आपके पीछे वाले की कितनी? 6। और पीछे वाले की कितनी? 6। तो सर पता ना इसकी कितनी? तो सर जब आप ऊपर को 6 से खींच रहे हो तो नीचे भी तो 6 से ऊपर आएगा ना, कॉमन सेंस। तो इसका मतलब ये भी 6, ये भी 6 और ये भी 6। तो इसका मतलब सर क्या हमारी वेलोसिटी और एक्सेलरेशन की डायरेक्शन भी चेंज हो जाती है? मतलब रस्सी सीधी हो ऐसा जरूरी नहीं है क्या? बिल्कुल जरूरी नहीं है। हमने तो बोला कि भाई साहब आपकी अगर ये एक्सेलरेशन 6 मीटर पर सेकंड है तो यहां की एक्सेलरेशन भी कितनी आ गई? 6 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। तो क्या मैं ऐसा बोल दूं कि बाकी एक्सेलरेशन वेलोसिटी तो मुझे मतलब नहीं है, लेकिन जो रस्सी की डायरेक्शन में वेलोसिटी और एक्सेलरेशन होगा उसके अलोंग, अलोंग दिस स्ट्रिंग वो सेम होना चाहिए। अगर वो सेम हो गया तो जितना आगे पहला वाला पॉइंट बढ़ेगा उतना ही आगे दूसरा वाला पॉइंट बढ़ेगा, और ये मेरा V A equals to V B को सेटिस्फाई करेगा। आओ जरा देखें। फिर हमने देखा कि अगर ऐसे दो पॉइंट्स हैं, मान लिया यहां पर मेरे पास एक पॉइंट है जिसको मैंने नाम दिया ए, और एक यहां पर पॉइंट है जिसको मैंने नाम दिया बी। ओहो, लेकिन सर इस बार तो ए और बी की जो वेलोसिटी है वो किसी अलग-अलग डायरेक्शंस में है, अब क्या किया जाए? तो मैंने अभी अभी देखा कि अलोंग द स्ट्रिंग रस्सी की डायरेक्शन में वेलोसिटी सेम रहती है। तो जरा मुझे एक बात बताओ कि रस्सी की डायरेक्शन में इस VA का कंपोनेंट थीटा की तरफ क्या हो जाएगा? थीटा की तरफ हो जाएगा VA cos थीटा, क्योंकि हमने पढ़ा था थीटा की तरफ कंपोनेंट कॉस थीटा, थीटा के perpendicular component sine theta, vector को कंपोनेंट करना आता है हमें। फिर जरा सोचो कि भाई साहब ये जो B है, क्या इस B का आप कंपोनेंट कर सकते हो? हाँ हाँ, थीटा की तरफ ही तो कंपोनेंट करना है। ये थीटा 1 था, ये हो जाएगा मेरा VB cos थीटा 2। तो भैया ये जो रस्सी है, क्या ये रस्सी आपको ऐसी दिख रही है कि ये वाला पॉइंट ए, ए जा रहा है रस्सी की तरफ VA cos थीटा 1, हाँ जी हाँ जी, और बी रस्सी की तरफ दूर जा रहा है, कितने से? VB cos थीटा 2। तो भैया अगर B point VB cos theta 2 से ऊपर जा रहा है तो क्या A point VA cos theta, theta 1 से आगे जाएगा? और अगर दोनों रस्सी की तरफ है तो क्या मैं बोल सकता हूं कि VA cos theta 1 will be equals to VB cos theta 2। ये आ गया हमारा A और B के बीच में रिलेशन। बस A और B की वैल्यू अगर हमें निकालनी है तो थीटा 1 थीटा 2 की वैल्यू रखो और आंसर। बड़े आसान चीज है। तो, तो हमारा कॉन्सेप्ट क्या बना? हमारा कॉन्सेप्ट यहां पर बना जो हमें समझना था वो कुछ ऐसा है, आओ जरा देखें।
कि मैंने बोला कि देखो भाई जी, रस्सी की वेलोसिटी कांस्टेंट तो रहती है, लेकिन कौन सी डायरेक्शन में रहती है ये भी इंपॉर्टेंट है। तो मैं बोलूंगा कि velocity of points of the string, velocity of points of the string, points of the string, ओहो दो पॉइंट्स की बातें हो रही हैं, ए पॉइंट और बी पॉइंट, कौन सी डायरेक्शन में? अलोंग द स्ट्रिंग, जिधर रस्सी की लेंथ है उस डायरेक्शन में, along the string will be equal. क्या हमें स्ट्रिंग कांस्टेंट समझ में आ रहा है कि भैया रस्सी के डायरेक्शन में अलोंग द स्ट्रिंग जिधर रस्सी हो, ए पॉइंट यहाँ है लेकिन रस्सी किधर है, ऐसे एंगल पर, तो हमने बोला वीए का component VA cos theta, B की वेलोसिटी ऊपर है, हमने बोला वीबी का कंपोनेंट वीबी कॉस थीटा, तो वीए कॉस थीटा और VB cos theta, VA cos theta one और वीबी कॉस थीटा टू दोनों एक डायरेक्शन में आ गए, इसलिए ये दोनों हो गए इक्वल। क्या यहां तक समझ में आ रहा है हमें? बहुत बढ़िया। अब जरा देखो थोड़ा सा आगे बढ़े और हमने बोला कि भाई जी इसे सॉल्व करके बताओ, ये वो क्वेश्चन है जो एग्जाम में आता है, अब कैसे करें जरा देखो। और बेटा ये क्वेश्चन मजेदार क्वेश्चन है, बहुत मजे आएंगे इसको करके। आओ जरा देखते हैं कि हमने बोला ऊपर की स्पीड तो 20 मीटर पर सेकंड है, आप तो इसकी स्पीड बताओ। तो पहले जरा मुझे एक बात बताओ, कैसे ऊपर आप किसी ऑब्जेक्ट को खींच रहे हैं, ये नीचे वाला जो ऑब्जेक्ट है वो आगे जाएगा, तो ऐसे उड़ेगा क्या ये ऑब्जेक्ट? मतलब फील क्या आ रहा है कि अगर मैंने ऐसे ऊपर से कोई चीज खींची, रस्सी से मैं अगर किसी चीज को खींच रहा हूं तो वो मेरी तरफ आगे आएगी या ऊपर उड़ जाएगी? कॉमन सेंस तो ये कहता है कि अगर भारी चीज है, अगर कोई ऑब्जेक्ट रखा हुआ है, बॉक्स रखा हुआ है, तो वो तो ऐसे जमीन के सहारे आगे आएगा। यानी कि मुझे ऐसा कॉमन सेंस फील हो रहा है कि ये जो बी ऑब्जेक्ट है इसकी स्पीड आगे की तरफ हो जाएगी वी बी, लेकिन क्या ये रस्सी के डायरेक्शन में है? नहीं नहीं, रस्सी के डायरेक्शन में तो नहीं है, तो हमें रस्सी के डायरेक्शन में कंपोनेंट लेना पड़ेगा। तो ये कंपोनेंट आ गया बेटा वीबी का थीटा की तरफ, यानी कि वीबी कॉस थीटा। हाँ जी, और फिर हम बोलेंगे कि अगर आगे 20 से जा रहा है तो ये पॉइंट भी 20, ये पॉइंट भी 20, ये पॉइंट भी 20 और ये पॉइंट भी 20, यानी कि वीबी कॉस थीटा भी कितनी स्पीड से जा रहा होगा? 20। अच्छा सर, सर अगर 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 सर अगर यहाँ का एंगल थीटा ना बोल के 37 डिग्री बोल दे तो क्या करोगे सर? कुछ नहीं बेटा, थीटा की वैल्यू रखेंगे। आओ कैसे कि हमने बोला VB cos 37 equals to 20 और cos 37 होता है कितना? cos 37 होता है 4 बाय फाइव इक्वल्स टू 20, यानी कि VB की वैल्यू आ गई कितनी कितनी कितनी, पांच इंटू बीस बटा चार, फोर फाइव, हमारे पास आ गया आंसर 25 मीटर पर सेकेंड। सर ऊपर की स्पीड तो 20 है, आपकी स्पीड तो 25 आ गई, यानी कि आपने 20 से खींचा और ऑब्जेक्ट 25 से आगे। हाँ बेटा जादू देखो, क्योंकि हमें इस स्पीड से मतलब नहीं है, हमें इस स्पीड का कंपोनेंट जो कि रस्सी की डायरेक्शन में उससे मतलब है। यानी कि हम खींचेंगे 20 मीटर पर सेकंड से, ऑब्जेक्ट आएगा 25 मीटर पर सेकंड से। अगर मेरी एक्सेलरेशन हो गई 20 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, तो ऑब्जेक्ट की एक्सेलरेशन आगे की तरफ आएगी 25 मीटर पर सेकंड स्क्वायर। और अगर मेरा ऑब्जेक्ट एक सेकंड में 20 मीटर चलेगा तो ये बी ऑब्जेक्ट एक सेकंड में 25 मीटर आगे जाएगा। आ रहा है क्या? बहुत बढ़िया। चलो आओ थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। तो अभी तक हमने बात करी स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट की, अब हम लोग थोड़ा सा आगे बढ़ते हुए बात कर रहे हैं वेज कंस्ट्रेंट की, यानी कि जब ए और बी दो ऑब्जेक्ट कांटेक्ट में होंगे तब दोनों का मोशन कैसा होगा। तो जरा देखो कि अगर भैया बी आगे जा रहा है वीबी से, ए आगे जा रहा है वीए से, और मैं चाहता हूं कि ये पास पास रहे, प्रेम बना रहे इनमें, तो उसके लिए क्या करना पड़ेगा? जरा सोचो कि अगर वीबी वीए से ज्यादा हो गया तो बी तो तेजी से आगे निकल जाएगा, क्या साथ साथ में रह पाएंगे? ना, लॉन्ग डिस्टेंस में आ जाएंगे ये तो। अच्छा सोचो अगर वीबी वीए से कम हुआ, ओहो बी तेजी से नहीं जा रहा, धीरे जा रहा है, और ए तेजी से जा रहा है, तो ये तो ए बी के अंदर घुस जाएगा। अरे इसका मतलब अगर VB ग्रेटर देन वीए हुआ, ये बी तेजी से आगे निकल गया तो कॉन्टेक्ट लूजेस, कॉन्टेक्ट छूट जाएगा बीच का। और अगर VB लेस देन वीए हो गया तो भाई साहब ब्लॉक्स कंप्रेसेस, साथ में एक दूसरे के अंदर घुस घुस जाएंगे, वो काम नहीं चल पाएगा। अब क्या किया जाए, ना तो ज्यादा पास आ सकते हैं ना तो दूर जा सकते हैं, तो भैया साथ साथ चले जाओ, साथ साथ धीरे धीरे करके जाके बढ़ते जाओ। ये कब होगा? जब VA will be greater equals to VB, जब VA और VB बराबर होंगे तो हम बोलेंगे मूव्स टुगेदर। हाँ कि ना? अच्छा कॉन्सेप्ट क्या आया? कॉन्सेप्ट ऐसा आया कि ध्यान से देखना, ये वाला जो पॉइंट है, कौन सा वाला? अरे ये वाला, कौन सा? ये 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 पॉइंट और ये पॉइंट जो है, बी का पॉइंट तो जा रहा है आगे। अब जब बी पूरा आगे जा रहा है तो उसकी बॉडी का हर पॉइंट आगे जाएगा, यानी कि ये वाला पॉइंट आगे जा रहा है वीबी से, और ये ए का पॉइंट आगे जा रहा है वीए से। और अगर दोनों को साथ साथ में रहना है तो क्या दोनों के बीच में कुछ मोशन होना चाहिए? नहीं, बिल्कुल नहीं होना चाहिए। दोनों की वेलोसिटी सेम होनी चाहिए। कौन सी डायरेक्शन में? अलोंग दी नॉर्मल, कॉन्टेक्ट की डायरेक्शन में। तो हमने बोला कि भाई साहब इसका मतलब कि वेलोसिटी ऑफ वेलोसिटी ऑफ ऑब्जेक्ट्स कौन सी डायरेक्शन में? अलोंग कॉमन, हर एक डायरेक्शन की बात नहीं करना भैया, अलोंग कॉमन नॉर्मल।
शुड बी कैसी होनी चाहिए? सेम। तो जैसे रस्सी की वेलोसिटी रस्सी की डायरेक्शन में सेम थी, वैसे ही यहां पर वेलोसिटी कॉमन नॉर्मल कांटेक्ट की डायरेक्शन में होनी चाहिए सेम। सर कोई एग्जांपल बताओ ना, आओ जरा देखते हैं। हमने देखा कि ये लो, बहुत टफ क्वेश्चन, लोग डरते हैं इससे, लेकिन बहुत आसान है अगर आपने समझ लिया तो। आओ जरा देखते हैं कि हमारे नॉलेज से कैसे करेंगे इसे। भैया ए जो था वो वी ए से ऐसे नीचे खसक रहा था। ऑब्वियसली बात है कि जो ब्लू ब्लू कलर के ऐसे दो हिंज हैं वो तो ए को नीचे ही जाने दे सकते हैं या फिर ऊपर जाने दे सकते हैं। तो ग्रेविटी की वजह से या किसी भी कारण से अगर ए नीचे आएगा तो जरा सोच के देखो बी किधर जाएगा, क्या लगता है? एक तो ऑप्शन बी जमीन में धंस जाए, ना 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 ये पाप तो नहीं करेंगे, धरती माता है। फिर सर अगर ए नीचे आएगा तो नॉर्मल फोर्स लगेगा ऐसा और उसका कंपोनेंट बी को आगे लेके जाएगा। ऐसी ऐसी फील आ रही मुझे कि ए के नीचे आने पर बी को जाना पड़ेगा आगे। तो मैंने बोला ठीक है भैया, इस बी को आगे की तरफ हम लोग निकाल देते हैं। ये थोड़ा सा हमने ऑब्जर्वेशन लगाया। अब मुझे पता करना है कि वेलोसिटी ऑफ बी कितनी होगी। तो मैंने ढूंढा कि आखिर ये कॉमन नॉर्मल है कहां पे, क्योंकि अभी अभी मैंने देखा कि वेलोसिटीज किसके अबाउट, कॉमन नॉर्मल के अबाउट जीरो करनी, सेम करनी है। अब जब मैंने कॉमन नॉर्मल ढूंढा तो वो मुझे दिखा यहाँ पे कॉमन नॉर्मल मतलब दोनों के बीच का कॉन्टेक्ट। अब जरा देखो कि अगर ये कॉन्टेक्ट है तो इसका नॉर्मल कहाँ होगा, इसके परपेंडिकुलर। हाँ जी, ये मैंने बना दिया कि जो बीच की लाइन आ रही है हमारे पास में, ये लाइन हो गई हमारे पास कॉमन नॉर्मल। तो आओ जरा कॉमन नॉर्मल बनाए। ये हमने बना दिया, इसी का इतना इतना पार्ट बना रहा हूं मैं। ये मैंने बनाया कॉन्टेक्ट, इसके परपेंडिकुलर बनाया है मैंने नॉर्मल फोर्स यानी कि कॉमन नॉर्मल। अब जरा सोचो कि यहां वाली बॉडी का जो पॉइंट है वो पॉइंट है ए, ये जो पॉइंट है ये पॉइंट हॉरिजॉन्टल में जा रहा है, इसे मैंने बोला बी पॉइंट। तो ये वेलोसिटी जो नीचे की तरफ आ रही है ये आ गई वी ए और ये आ गई वी बी। हाँ कि ना? अब जरा सोचेंगे कि भैया एंगल दिया हुआ था थीटा, तो वो एंगल तो इसका दिया हुआ था, इसका एंगल है थीटा, तो क्या आप यहां के एंगल निकाल सकते हैं? क्योंकि मुझे ना वेलोसिटी रैंडम नहीं चाहिए, मुझे तो वेलोसिटी वो वाली चाहिए जो कॉमन नॉर्मल की तरफ हो। तो मैंने कॉमन नॉर्मल की तरफ वेलोसिटी निकालने की करी कोशिश। कैसे? कि भैया ये जो एंगल है ये एंगल थीटा, तो ये एंगल भी कितना होगा थीटा। तो जरा बताओ थीटा के परपेंडिकुलर वीबी का कंपोनेंट कितना हो जाएगा? परपेंडिकुलर कंपोनेंट होता है साइन थीटा, यानी कि V B sine theta, theta की तरफ कॉस थीटा, थीटा के परपेंडिकुलर साइन थीटा। यानी कि यहां भी अगर कंपोनेंट निकालूंगा मैं तो वो हो जाएगा वी बी कॉस थीटा। लेकिन सर मुझे कौन सी वेलोसिटी निकालनी है? बेटा आपको वो वेलोसिटी निकालनी है जो कि कॉमन नॉर्मल की तरफ हो, यानी कि वी बी साइन थीटा हमारे काम की है, वी बी कॉस थीटा हमारे काम की अभी नहीं है। ऐसी मैंने पूछा वी ए से, तो वी ए ने बोला कि देखो भैया अगर ये एंगल यहां पर थीटा होगा तो बीच का एंगल आ जाएगा 90 माइनस थीटा और नीचे का फिर से आ जाएगा थीटा, क्योंकि हमें पता है दो लाइंस के बीच का एंगल उन पर डाले गए परपेंडिकुलर के बीच के एंगल के होता है बराबर। तो सर थीटा के बाद क्या किया जाए? थीटा के बाद ऐसा किया जाए कि अगर वी ए का थीटा की तरफ चाहिए कंपोनेंट तो वो हो जाएगा कौन सा, वी ए कॉस थीटा। और सर परपेंडिकुलर कंपोनेंट क्या होगा? वो हो जाएगा वी ए साइन थीटा। तो सर कौन सा कंपोनेंट काम का है? वी ए कॉस थीटा। कौन सा काम का नहीं है? वी ए साइन थीटा। हाँ जी, तो आओ जरा जूम करके देखें इसे कि क्या बन रहा है यहाँ पे। यहाँ पे मुझे दिख रहा है कि वी ए का कंपोनेंट आ रहा है ऐसा नीचे की तरफ, वी ए कॉस थीटा, जो मैंने किया है अंडरलाइन, और इस पिंक लाइन के अलोंग, इस लाइन के अलोंग यहां पर कहीं पर नीचे इधर वीबी का कंपोनेंट भी आ रहा है नीचे, किधर आ रहा है जरा देखो, तो वीबी का कंपोनेंट मेरी तरफ आ रहा है नीचे वाला वी बी साइन थीटा। अब हमारा कॉन्सेप्ट क्या बोलता है? हमारा कॉन्सेप्ट बोलता है कि जो पिंक कलर की लाइन जिसे प्यार से बोलते हैं कॉमन नॉर्मल, सरफेस के परपेंडिकुलर जो है, इस सरफेस के परपेंडिकुलर इधर के जो वेलोसिटी के कंपोनेंट्स हैं या जो एक्सेलरेशन के कंपोनेंट्स हैं या फिर जो डिस्प्लेसमेंट के कंपोनेंट्स हैं, जो भी हैं, उन कंपोनेंट्स का वैल्यू होगा बराबर। यानी कि मैं क्या बोलूंगा, मैं बोलूंगा वी ए कॉस थीटा जो आ रहा है ये बराबर होगा किसके, वी बी साइन थीटा के। हाँ जी, ये आया हमारा relation between V A and V B. तो अगर मुझे वेलोसिटी ऑफ बी निकालना है तो मैं वेलोसिटी ऑफ बी बोल दूंगा कि वी ए तो है, कॉस थीटा है, साइन थीटा से डिवाइड कर दो, तो ये आ जाएगा V A cos upon sine यानी कि कॉट थीटा। हाँ जी, ये आया मेरा वेलोसिटी ऑफ बी। तो क्या हमें स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट और वेज कंस्ट्रेंट अभी तक समझ में आ रहा है क्या? हमने दो चीजें बोली बेटा, पहला स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट यानी कि रस्सी की डायरेक्शन में, रस्सी की डायरेक्शन में यानी कि ये देखो भैया, रस्सी के डायरेक्शन में V A cos theta one और V B cos theta two हो गए बराबर। फिर हमने देखा वेज कंस्ट्रेंट, वेज कंस्ट्रेंट में हमने क्या देखा कि along the common normal, common normal की तरफ, इसका देखो कॉमन नॉर्मल, ये कॉन्टेक्ट, कॉन्टेक्ट के परपेंडिकुलर क्या दिख रहा है आपको, ये पिंक लाइन आ गई हमारे पास कॉमन नॉर्मल।
अगले वाले केस में कांटेक्ट, और ये आ गए हमारे पास कॉमन नॉर्मल। तो कॉमन नॉर्मल के डायरेक्शन में वेलोसिटी के कंपोनेंट्स या फिर एक्सेलरेशन के कंपोनेंट्स हमेशा होंगे बराबर। आ रहा है क्या? आ रहा है, आ रहा है, आ रहा है। यहां तक तो समझ में आ रहा है सर। अब जरा थोड़ा सा आगे बढ़ाओ ना। आपने तीसरा पॉइंट बोला था कि स्ट्रिंग, वेज और पुली बताओगे, तो आओ जरा पुली कंस्ट्रेंट की तरफ आते हैं, लेकिन उससे पहले करते हैं एक और क्वेश्चन। जरा देखें तो कि वेज कंस्ट्रेंट हमें कितना अच्छे से समझ में आया है। तो मैंने बोला कि ये ए पॉइंट है, ये बी पॉइंट है, दोनों के बीच में कांटेक्ट दिख रहा है। हाँ हाँ कांटेक्ट, अरे कांटेक्ट, ओहो कांटेक्ट मिल गया देखो। तो कॉमन नॉर्मल, कॉमन नॉर्मल भी देखते हैं, ये मिल गई कॉमन नॉर्मल, ओहो अच्छी अच्छी दिख रही है। तो relation between velocity of A and B, आओ जरा ढूंढे। तो भैया ये कॉमन नॉर्मल है, ये आ गई, ये हमारे हैं, ये आ गई common normal, contact and common normal. अब जरा सोचो कि ये तो मेरा है ए पॉइंट, हाँ जी दिख रहा है मुझे, इसको जरा साइड में करते हैं, बहुत गुस्सू गुस्सू सा हो रहा है ये हमारे डायग्राम में। हाँ शांति से बैठा रहे। अब ये है ए और ये कौन है जी भाई साहब, ये बी है, बी। तो क्या करें, तो जरा ए से पूछना किधर जाएगा। मैंने ए से पूछा, ए ने बोला कि भाई साहब मैं ना इस इस डायरेक्शन में ही जा सकता हूं, इसके अलावा कहीं नहीं जा सकता मैं। तो ए तो जा सकता है ऐसा वी ए, और अगर ए ऐसा गया तो बी किधर जाएगा, अगर ए इधर आएगा तो बी को जाना पड़ेगा ऊपर, हाँ जी अलोंग दी इंक्लाइंड ही जाना पड़ेगा। तो मैंने बोला कि देखो भैया ए जा रहा है वी ए से ऐसे और बी जा रहा है वी बी से ऐसे, क्या आप लोग बीच का एंगल निकाल सकते हैं? आओ जरा कोशिश करें। तो जब मैं एंगल निकालने पहुंचा तो मुझे मालूम पड़ा कि ये तो एंगल थीटा ही आ गया, हॉरिजॉन्टल से ही तो एंगल है थीटा, और कौन सा थीटा, थीटा टू। तो मुझे मालूम पड़ा कि यहां का एंगल तो है भाई साहब थीटा टू, तो वेलोसिटी का कंपोनेंट आ जाएगा वीबी कॉस और कौन सा, थीटा टू। तो ये आ गया हमारे पास वीबी कॉस थीटा टू। अब जरा देखो, मुझे मालूम पड़ा, ध्यान से देखना, मुझे मालूम पड़ा कि ये जो एंगल है ना ये इसके बराबर है, तो वर्टिकल अपोजिट एंगल भी बराबर होंगे। इसका मतलब हॉरिजॉन्टल से हमारा वीए भी कितना एंगल बना रहा है, थीटा वन। तो भाई साहब वीए का एंगल आ गया, अरे ये ए ने क्या छोड़ दिया, हाँ तो वीए का एंगल आ गया थीटा वन, यानी कि ये एंगल भी कितना आ गया, थीटा वन। अब कॉन्सेप्ट, क्या वीए और वीबी का रिलेशन आएगा? हाँ आएगा, क्यों नहीं आएगा, कैसे आएगा कि भैया वीए का अलोंग द नॉर्मल कंपोनेंट क्या होगा, अलोंग द नॉर्मल कंपोनेंट होगा वीए कॉस थीटा वन, और उसी वीबी का अलोंग द नॉर्मल कंपोनेंट यहां पे आ गया वीबी कॉस थीटा टू। और मुझे पता है कि along the common normal pink line की तरफ दोनों कंपोनेंट क्या होंगे, बराबर, यानी कि मेरा रिलेशन आ गया वीए Cos theta one equals to क्या, VB cos theta two. बहुत बढ़िया, रस्सी के अलोंग या फिर कॉमन नॉर्मल के अलोंग कंपोनेंट लेते जाओ, इक्वल करते जाओ, हमेशा आंसर ही आंसर, मजे ही मजे। आओ जरा देखते हैं आगे। फिर हमने देखा तीसरा कंस्ट्रेंट जिसका नाम है पुली कंस्ट्रेंट। बहुत आसान है, ये थोड़ा डिफरेंशिएशन करके दिखाया है मैंने ताकि आपको ये समझ में आ जाए कि आया कहां से, वरना कॉन्सेप्ट तो बहुत सिंपल सा है। तो हमने देखा कि भैया देखो, ये है एक पुली और पुली के ऊपर ऐसी रस्सी जा रही है, ये पॉइंट है ए, ये पॉइंट है बी, ए और बी दो ऑब्जेक्ट है। अब जरा सोचो कि अगर पुली ऊपर जा रही है, ऐसे पुली जा रही है ऊपर, तो क्या पुली ए और बी दोनों को लेके ऊपर जाएगी? हाँ, ए और बी दोनों साथ साथ में ऊपर जा रहे होंगे। अब जरा सोचना कि अगर पुली वीपी, वेलोसिटी ऑफ पुली से ऊपर जा रही होगी, तो मान लिया ए और बी वेलोसिटी ऑफ ए और वेलोसिटी ऑफ बी से जा रहे हैं ऊपर। तीन चीज देखी हमने, पुली जा रही है ऊपर, पुली के ऊपर जाने से ए और बी भी जा रहे होंगे ऊपर, ऊपर जाएंगे नीचे जाएंगे मुझे नहीं पता अभी, लेकिन मैंने माना कि जा रहे होंगे ऊपर, तो इसका मतलब वीपी, वीए और वीबी तीन चीजें आई। मुझे निकालना है इन तीन चीजों में रिलेशन। अगर निकाल लिया तो मैं पता कर पाऊंगा कि पुली कंस्ट्रेंट होता क्या है। अब जरा देखो कैसे, मान लिया कि ये जो लेंथ है ना रस्सी की, यहां से लेके यहां तक की, ये इस पॉइंट से लेके ये नीचे तक की, ये जो लेंथ है, इस लेंथ को हमने बोल दिया कि भाई साहब आप तो हो ना, अरे ए फिर छूट गया, हाँ आप तो हो एक्स। फिर हमने क्या बोला, हमने बोला कि ये यहां की लेंथ भी कुछ होगी ना, इसे हमने बोल दिया यहां से लेके यहां तक की वाई। और ये जो रस्सी के ऊपर, ये जो रस्सी का सर है ना, ये सर की लेंथ जो है ऊपर ऊपर के आधे पार्ट की, इसकी लेंथ है एल। अब जरा सोचना कि क्या मैं x plus y plus L, ये लेंथ, ये लेंथ और ये लेंथ, क्या ये तीनों लेंथ मिलके रस्सी की टोटल लेंथ होगी? हाँ होगी सर। तो मैंने बोला कि x plus y plus L is constant, जो कि है लेंथ ऑफ स्ट्रिंग, क्योंकि हमारी कंडीशन स्ट्रिंग की लेंथ चेंज नहीं हो सकती, ना तो कंप्रेस और ना ही हम लोग स्लैक वाली कंडीशन, ब्रेकिंग वाली कंडीशन मानेंगे। तो हमने बोला कि अगर तीनों की लेंथ का सम कांस्टेंट है तो क्या मैं डिफरेंशिएट कर दूं? क्योंकि सर मैंने देखा था कि डिस्टेंस को डिफरेंशिएट करने से मुझे मिलती है वेलोसिटी। आओ जरा देखें, मैंने देखा x का differentiation dx by dt with respect to time, y का dy by dt, L का dl by dt और कांस्टेंट का d by dt of constant. अब मुझे पता है कि डिफरेंशिएशन ऑफ कांस्टेंट तो होता है क्या, जीरो। गोला आओ, ये हो गया कांस्टेंट का differentiation zero, dl by dt भी हो गया कितना, जीरो, क्योंकि L जो है वो तो रस्सी के सिर की लेंथ है ना, पुली के सिर की लेंथ, तो ये गोले की लेंथ तो सेम रहेगी। चेंज कौन हो सकता है? ये ऊपर आने से x change हो सकता है, ये आने से b change यानी कि y change हो सकता है।
फिर मैंने बोला कि भैया dx by dt, अब ध्यान से देखना, यही वो बेसिक कॉन्सेप्ट है जिससे कि पुली कंस्ट्रेंट के सारे क्वेश्चन होने वाले हैं। मैंने बोला dx by dt मतलब क्या, चेंज ऑफ x। तो जरा सोचो कि ये जो लेंथ है, इस लेंथ पर दो वेलोसिटीज दिख रही है मुझे, कौन कौन सी? एक तो दिख रहा है VA अंदर की तरफ, ये ऐसे आ रहा है यानी कि x को कम करेगा। सर अगर x को कम करेगा तो dx by dt तो नेगेटिव होना चाहिए। हाँ जी, लेंथ का कम होना यानी कि वेलोसिटी का कम, नेगेटिव पास आना, dx by dt negative यानी कि कौन नेगेटिव, VA। लेकिन सर वेलोसिटी ऑफ पुली तो दूर है, तो ये वाला जो पुली का पॉइंट है ये तो दूर जाएगा, और अगर सर ये दूर गया ना तो ये लेंथ को बढ़ा देगा, यानी कि x के दो एंड्स पर दो अलग-अलग वेलोसिटीज लग रही है। कौन कौन सी? एक लग रही है v पुली ऊपर की तरफ और एक लग रही है वेलोसिटी ऑफ a अंदर की तरफ, रस्सी की लेंथ कम करती हुई। तो जो रस्सी की लेंथ बढ़ा रही है वेलोसिटी ऑफ पुली, इसे हम लोगों ने बोला पॉजिटिव, बढ़ाना मतलब पॉजिटिव, दूर जाना। और जो रस्सी के अंदर की तरफ आ रही है, रस्सी की लेंथ को कम करेगी, उसे बोला मैंने नेगेटिव। तो dx by dt, x पूछ रहा है कि आखिर कौन मुझे बढ़ा रहा है और कम कर रहा है। हमने बोला भाई साहब x आपको ना a कम कर रहा है और p बढ़ा रहा है, इसलिए हमने बोल दिया माइनस का VA और प्लस का VP, P बढ़ा रहा है और A कर रहा है कम। सेम ऐसे ही यहां पर भी B कम कर रहा है और यहां पे वेलोसिटी ऑफ पुली बढ़ा रही है, यानी कि हमने बोला VP positive, VB negative, बढ़ाने वाला पॉजिटिव, कम करने वाला नेगेटिव, इक्वल टू जीरो। और इससे मुझे रिलेशन मिला VP equals to VA plus VB by two. वाह कितना अच्छा रिलेशन है, कीप इन माइंड, इसे हमें ध्यान रखना है। अब जरा देखो इससे क्वेश्चंस कैसे बनते हैं। तो हमने बोला ओ भाई जी एक ना ए और बी है और पुली जा रही है ऊपर, तो ए जा रहा है दो मीटर पर सेकंड से, बी जा रहा है चार मीटर पर सेकंड से और पुली जा रही है ऊपर कहीं मान लेते हैं। तो आपको ना वेलोसिटी ऑफ पुली निकालनी है, जरा निकालना। हमने बोला अरे आसान है, अभी तो देखा वेलोसिटी ऑफ पुली होती है V A plus V B by two. तो क्या वी ए ऊपर ही है? हाँ, तो मान लेते हैं ऊपर की डायरेक्शन पॉजिटिव, एक डायरेक्शन को पॉजिटिव मान लिया, जो नीचे जा रहा होगा उसको मान लिया नेगेटिव। सर क्या वी ए ऊपर है? हाँ, तो इसका मतलब प्लस टू होगा क्या? हाँ। सर वी बी भी ऊपर है क्या? हाँ हाँ, तो कितना हो जाएगा? Plus four divided by two. ये आ गया वेलोसिटी ऑफ पुली। हाँ जी, तो छह को दो से, ओहो तीन मीटर पर सेकेंड, ये आ गया हमारा वेलोसिटी ऑफ पुली। सर इसको भी कर सकते हैं क्या? हाँ हाँ क्यों नहीं, आओ जरा देखें। मान लिया ऊपर की डायरेक्शन पॉजिटिव और नीचे की डायरेक्शन नेगेटिव, तो आओ velocity of pulley equals to velocity of A plus velocity of B by two.
वेलोसिटी ऑफ पुली कितनी है सर? तीन। वेलोसिटी ऑफ ए कितना है? वही तो निकालना है बेटा, वी ए। और वेलोसिटी ऑफ बी कितना है? Plus seven divided by two. आओ जरा निकालें, थ्री का टू में मल्टीप्लाई आ गया six equals to V A plus seven. V A हमारे पास आ गया माइनस ओ सर, ये माइनस क्या है बेटा? माइनस ये बता रहा है कि जो ए की वेलोसिटी है वो नेगेटिव डायरेक्शन में यानी कि नीचे की तरफ आएगी, और कितनी आएगी? वन मीटर पर सेकेंड। हाँ जी, तो हमने पढ़े तीन कंस्ट्रेंट। पहला स्ट्रिंग कंस्ट्रेंट, रस्सी के डायरेक्शन में हमेशा वेलोसिटी या फिर एक्सेलरेशन के कंपोनेंट्स होंगे सेम। फिर हमने पढ़ा वेज कंस्ट्रेंट, यानी कि नॉर्मल कांटेक्ट के सब डायरेक्शन में, कॉमन नॉर्मल के डायरेक्शन में हमारा जो वेलोसिटी और एक्सेलरेशन का कंपोनेंट होगा वो होगा बराबर। और तीसरा हमने पढ़ा पुली कंस्ट्रेंट, जिसमें हमने देखा कि velocity of pulley will be V A plus V B by two. हाँ जी, तो कोशिश करते हैं कि ऐसे हम लोग बहुत सारे क्वेश्चन करें और फिर उन क्वेश्चंस के साथ में हम लोग मिलेंगे अगली बार। Okay bye.